हे गाइस, मैं लाई हूँ UPSC interview के ऐसे क्वेश्चन जो होते तो बहुत इजी हैं, पर उनको इतना घुमा के पूछा जाता है कि अच्छे अच्छे student का सिर घूम जाता है। बहुत कम ही student इस कॉम्प्लिकेटेड इंटरव्यू में सेलेक्ट हो पाते हैं। तो आइए जानते हैं क्या पूछा जाता है यूपीएससी के इंटरव्यू में। वो क्या है जो बाहर फ्री और अस्पताल में पैसे से मिलता है? बताओ बताओ, जल्दी दिमाग का बटन ऑन करो। ऑक्सीजन, यस। अब आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन टू, अगर आप डीएम हैं और आपको खबर मिले कि दो ट्रेन आपस में भिड़ गई है तो आप क्या करोगे? बताओ बताओ, जल्दी बताओ। चलो मैं बताती हूँ। सबसे पहले पता लगाएंगे कि कौन सी गाड़ी में टक्कर हुई है, मालगाड़ी या सवारी गाड़ी, उसके बाद एक्शन लेंगे। सही जवाब। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या आप सिविल सर्विस में पैसे के लिए आना चाहते हो? तो आंसर क्या होगा? सर, सिविल सर्विस एक बेहतरीन करियर के लिए, यहाँ हमें डायरेक्ट सोशल सर्विस का मौका मिलता है। पैसे से ज़्यादा मेरे लोगों की सेवा करना ज़्यादा ज़रूरी है। कितना अच्छा जवाब है ना। तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कौन सा ऐसा देश है जहाँ लड़कियाँ कुंवारी हैं क्योंकि वहाँ शादी के लिए लड़कों की कमी है? ब्राज़ील की पहाड़ियों में स्थित नोएवा दो कॉन्डेरियो कस्बे की लड़कियाँ कुंवारी हैं, वहाँ लड़कों की संख्या काफ़ी कम है। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पे। कुछ लोग नींद में क्यों चलते हैं? से बहुत से लोगों को पता भी होगा। जवाब, एक शोध के अनुसार हमारे शरीर में स्थित क्रोमोसोम की खराबी की वजह से ऐसा होता है। दूसरा कारण जेनेटिक है। इसके अलावा नींद पूरी ना होना, अल्कोहल, डिप्रेशन या किसी बात का ज़्यादा चिंता होने के कारण लोग नींद में चलने लगते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, बताओ छिपकली पानी पीते हुए क्यों नहीं दिखाई देती? आप सब में से किसी ने देखा है? छिपकली को उसके भोजन से ही पर्याप्त पानी मिल जाता है, अलग से उसको पानी की जरूरत ही नहीं पड़ती, तो भला क्यों पानी पिएगी? अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर पृथ्वी पर हवा ना होती तो क्या होता? ये क्वेश्चन तो आप सबको पता होगा। जैसा कि हम जानते हैं, हवा में 78% नाइट्रोजन और 21% ऑक्सीजन होता है। नाइट्रोजन गैस वस्तुओं को तेजी से जलने से बचाती है और बिना नाइट्रोजन के पेड़ पौधे नष्ट हो जाएंगे और मनुष्य का जिंदा रहना नामुमकिन हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। किस जानवर का दिल उसके सिर पर होता है? बताओ तो जरा।
यस, समुद्री केकड़ा। समुद्री केकड़े का दिल उसके सिर पे होता है, जो नदी तालाब में भी पाया जाता है, पर ज़्यादातर समुद्र में पाया जाता है। इस क्वेश्चन का जानना हम सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या इन्फेक्टेड मच्छर के काटने से एड्स हो सकता है? जी नहीं, एड्स का वायरस मच्छर के पेट में ज़िंदा नहीं रह पाता। मच्छर का पाचन तंत्र उसे पचाकर नष्ट कर देता है। अगर कोई मच्छर किसी एचआईवी पॉजिटिव को काटने के बाद किसी हेल्दी शख्स को काटेगा तो भी संक्रमण नहीं फैलेगा। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़। जैसे किसी गाय के लिए बछड़ा है, वैसे ही किसी बकरी के लिए क्या होगा बताओ? मेमना। यस, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। अब ये क्वेश्चन आपके पसीने छुड़ा देगा। शरीर के किस हिस्से पर पसीना नहीं आता है? बताओ बताओ। अरे बाबा, सिंपल है, होठ, लिप्स, जहाँ पसीना नहीं आता। अब जल्दी से जानते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। सूर्य की किरणें कितने रंग की होती है? बताओ बताओ। यस, सात रंग की, जो रंग हमें रेनबो यानी इंद्रधनुष में देखने को मिलता है। अब बढ़ते हैं जल्दी से अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़। मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकावट आती है? जी हाँ, लैक्टिक अम्ल के मांसपेशियों में इकट्ठे होने से थकावट आती है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़। भगवान राम ने पहली बार दिवाली कहाँ मनाई थी? सोचो सोचो। अरे बाबा, दिवाली राम के बाद शुरू हुई थी। राम जी चौदह वर्ष के बाद वनवास से अयोध्या लौटे थे। अब बताओ, मोर एक चिड़िया है जो अंडे नहीं देता, तो मोर के बच्चे कैसे जन्म लेते हैं?
जी हाँ, यहाँ कहा गया है मोर अंडे नहीं देता। जी हाँ, नर मोर अंडे नहीं देता, मादा मोर अंडे देती है।
यही तो है शब्दों की हेरा फेरी। तो जानते हैं हम अपना अगला क्वेश्चन। दीवार बनाने में आठ पुरुष दस घंटे लगाते हैं तो चार लोग कितना समय लेंगे? जल्दी से कैलकुलेट करके बताओ। तो मैं बता देती हूँ, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ये दीवार पहले से बन चुकी है। तो जानते हैं इस सवाल का जवाब। वह क्या है जो वर्ष और शनिवार में एक ही बार आता है? वर्ष और शनिवार में जो एक ही बार आता है वो है हिंदी का अक्षर व, जो एक ही बार आता है। तो जानते हैं अगला क्वेश्चन। सोने की उस वस्तु का नाम बताइए जो सुनार की दुकान में नहीं मिलती। सिंपल है, चारपाई। सोने के लिए होती है मगर सुनार की दुकान में नहीं मिलती। आगे बढ़ें।
आप एक कच्चे अंडे को ठोस सतह पर कैसे छोड़ोगे कि वह क्रैक ना हो? तो ठोस सतह अंडे के गिरने से नहीं टूटेगी, कैसे भी अंडे को छोड़ सकते हो। बात अंडे की टूटने की नहीं हो रही, सतह की टूटने की हो रही है। क्या आप लगातार तीन दिनों के नाम बोल सकते हो, पर उसमें बुधवार, शुक्रवार, रविवार नहीं आना चाहिए? चलो जल्दी से सोच के और बोल के बताओ। तो वो दिन है यस्टरडे, टुडे और टुमारो। है ना कितना मज़ेदार जवाब। देखते हैं हम अपना अगला सवाल का जवाब। एक आदमी आठ दिन में बिना नींद के कैसे रह सकता है? बताओ। क्योंकि वो रात में सोता है, इसलिए। आठ दिन तक जगो या कितने दिन तक जगो? रात में तो सोता ही है ना। एक मेज पर प्लेट में दो सेब हैं, उसे खाने वाले तीन आदमी हैं, तो उसे कैसे खाएंगे? है मेज पर प्लेट दो है तो इसका मतलब सेब तीन है, तीनों आदमी एक एक खा लेंगे। जरा मुझे नाग पंचमी का अपोजिट बताओ। हाँ, नाग डू नॉट पंचमी। है ना कितना फनी जवाब। बताओ, इंसान को बिना पैरासूट के प्लेन से बाहर निकाल देते हैं, लेकिन फिर भी वो बच जाते हैं, बताओ कैसे? क्योंकि प्लेन उस समय रनवे पे था, इसलिए ऐसे नहीं बच सकते। ऐसे पॉसिबल है? रोहन मई में पैदा हुआ मगर उसका जन्मदिन जून में आता है, कैसे संभव है बताओ? अरे बाबा, मई एक जगह का नाम है और रोहन जून में पैदा हुआ, इसलिए उसका जन्मदिन जून में मनाते हैं। ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो गाइस, कैसे लगे आपको UPSC interview के सवाल और उनके जवाब? तो गाइस, आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो और आपके लिए यूज़फुल हो तो गाइस एक लाइक तो बनता है ना। और गाइस, मैं चाहती हूँ आपका और मेरा रिलेशन ऐसे ही बना रहे, हमारी ये फ्रेंडशिप लॉन्ग टर्म रहे। इसके लिए आपको क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो गाइस, इसी के साथ मैं मिलती हूँ फिर अपने नेक्स्ट वीडियो में आपसे। तब तक के लिए टूडल्स।